वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Online Exam Prepration पर, which is the part of study for civil services. दोस्तों, Online Exam Prepration पर लगातार upssscpet के लिए रिवीजन सीरीज चल रही है। पीटी का एग्जाम आपका 15-16 अक्टूबर को है, मात्र 2 से 3 दिन ही शेष बचे हुए हैं और ये समय बहुत महत्वपूर्ण है और इस समय में इंपॉर्टेंट है कि आप अपना रिवीजन बहुत अच्छे से कर लें टॉपिक वाइज सिलेबस के अकॉर्डिंग, ताकि आपका पूरा सिलेबस कवर हो सके। इसके अलावा आप प्रैक्टिस कर लें। तो रिवीजन के लिए आप Online Exam Prepration को फॉलो कर सकते हैं और अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो study for civil services के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। study for civil services के टेलीग्राम चैनल पर लगातार प्रैक्टिस क्विज लगवाए जाते हैं, तो इसको फॉलो कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके अलावा Online Exam Prepration के टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करना है और उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। रिवीजन के इसी क्रम में आज देखेंगे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है ये और यहाँ से प्रश्न जरूर बनता है एग्जाम में। या तो इसके अधिवेशन के बारे में पूछ लेंगे, इसके बहुत सारे अधिवेशन हुए हैं, उनसे प्रश्न बन जाएगा कि कौन से अधिवेशन में कौन अध्यक्ष रहा था और क्या विशेष कार्य उस समय हुआ था, या फिर इसकी स्थापना से संबंधित किसी तथ्य से प्रश्न बन जाएगा। तो इसको कवर करेंगे आज। सबसे पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इसकी स्थापना कब हुई? इसकी स्थापना हुई 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी, 1885 में स्थापना हुई। किसने की? ए ओ ह्यूम के द्वारा स्थापना की गई। बॉम्बे में गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई, जिसमें 72 प्रतिनिधियों की उपस्थिति थी। 72 जो है प्रतिनिधि थे इस समय। ए ओ ह्यूम महासचिव थे और उन्होंने महासचिव का पद संभाला और कलकत्ता के व्योमसेन, जो व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, ये राष्ट्रपति चुने गए। इसके बाद है सेफ्टी वॉल्व सिद्धांत, ये लाला लाजपत राय का था और इन्हीं सिद्धांत के आधार पर राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी। षड्यंत्र सिद्धांत ये आर पी दत्त ने दिया था और इन सिद्धांतों से प्रश्न बनते हैं सीधे तौर पर, तो इसको याद रखना है। सेफ्टी वॉल्व किसका जो है सिद्धांत है? लाला लाजपत राय का। षड्यंत्र सिद्धांत किसका है? आर पी दत्त का। प्रकाश संभाग सिद्धांत किसका, किसका है? जी के गोखले का। उदारवादी चरण के प्रमुख नेता कौन-कौन से थे? दादा भाई नौरोजी, बदरुद्दीन तैयब जी, फिरोज शाह मेहता, पी आनंद चार्लू, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, रोमेश चंद्र दत्त, आनंद मोहन बोस और जी के गोखले। ये सभी उदारवादी चरण के प्रमुख नेता थे। अच्छा, जो कांग्रेस है, कांग्रेस का विभाजन हुआ था उदारवादी और उग्रवादी दल में, तो यहाँ पर उदारवादी दल जो है चरण है उसके प्रमुख नेताओं के नाम दिए गए हैं। इसके आगे अगला तथ्य देखेंगे। 1870 के बाद और 1880 के पहले दशक के प्रारंभ में एक अखिल भारतीय संगठन की स्थापना के लिए ठोस आधार तैयार किया गया। इस विचार को अंतिम रूप एक सेवानिवृत्त अंग्रेजी सिविल सेवक ए ओ ह्यूम के द्वारा दिया गया, जिन्होंने उस समय के प्रमुख बुद्धिजीवियों को संगठित किया और उनके सहयोग से दिसंबर 1885 में 28 दिसंबर 1885 में बॉम्बे के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले सत्र का आयोजन किया।
इसके एक प्रस्ताव के रूप में भारतीय राष्ट्रीय सम्मेलन के दो सत्र अठारह सौ तिरासी और अठारह सौ पचासी को आयोजित किए गए। 1883 में एक सत्र हुआ, फिर 1885 में एक सत्र हुआ, जिसमें भारत के सभी प्रमुख शहरों के प्रतिनिधि शामिल थे। सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस भारतीय राष्ट्रीय सम्मेलन के मुख्य वास्तुकार थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले सत्र में बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया और इसकी अध्यक्षता किसने की? व्योमेश चंद्र बनर्जी ने। इसके बाद कांग्रेस एक हर साल दिसंबर में देश के एक अलग हिस्से में हर बार मिलती थी। तो यहाँ पर निर्धारित किया गया कि हर साल सम्मेलन करेंगे, हर साल मिलेंगे, अलग-अलग हिस्सों में मिलेंगे और अलग-अलग लोग इसके जो है अध्यक्ष रहेंगे। इस शुरुआती चरण के दौरान कांग्रेस के कुछ महान अध्यक्ष जैसे कि दादा भाई नौरोजी तीन बार ये अध्यक्ष रहे, बदरुद्दीन तैयब जी, फिरोज शाह मेहता, पी आनंद चालू, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, रोमेश चंद्र दत्त, आनंद मोहन बोस और गोपाल कृष्ण गोखले। अगला तथ्य है, 1890 में कलकत्ता विश्वविद्यालय में पहली बार स्नातक कादम्बिनी गांगुली ने कांग्रेस सत्र को संबोधित किया, जिसने भारत की महिलाओं को राष्ट्रीय जीवन में उनका उचित दर्जा देने के लिए स्वतंत्रता संग्राम की प्रतिबद्धता का प्रतीक बनाया। तो यहाँ पर महिलाओं की भागीदारी भी रही। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अलावा प्रांतीय सम्मेलनों और संघों, समाचार पत्रों और साहित्य के माध्यम से राष्ट्रवादी गतिविधियां की गईं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी के समय भारत के वायसराय कौन थे? लॉर्ड डफरिन। इसलिए कहते भी हैं कांग्रेस को डफरिन के दिमाग की उपज कहा जाता है। अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अठासी तक इनका कार्यकाल रहा और उसने कांग्रेस का यह कहकर समाज मजाक उड़ाया उड़ाया था कि यह सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यकों की संख्या है। इसके बाद अगला तथ्य है, कांग्रेस के लिए समर्थन प्राप्त करने के उद्देश्य से जुलाई अठारह सौ नवासी में लंदन में विलियम डिग्बी की अध्यक्षता में ब्रिटिश कमेटी ऑफ इंडिया की स्थापना की गई। यह Indian National Congress की एक समिति थी और इस समिति ने भारतीय मामलों से अंग्रेजों को अवगत कराने के उद्देश्य से इंडिया नामक साप्ताहिक पत्र निकाला। इसके बाद अठारह सौ अठासी का समय आता है और अठारह सौ अठासी में सर सैयद अहमद खान ने एक संयुक्त भारतीय राजभक्त सभा बनाई और जिसके कांग्रेस जिसका उद्देश्य था कांग्रेस के प्रचार को निष्फल करना और लोगों को कांग्रेस से दूर रखना। वर्ष 1900 में कर्जन ने कहा, कांग्रेस अब लड़खड़ा रही है और जल्द ही गिरने वाली है। मेरा सबसे बड़ा मकसद भी यही है कि मेरे भारत प्रवास के दौरान इस पार्टी का अंत हो जाए। तो बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जो कांग्रेस का विरोध कर रहे थे, कुछ लोग इसमें शामिल थे और इसका सहयोग कर रहे थे, लेकिन कुछ लोग ऐसे थे जो उसका विरोध कर रहे थे। भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त करने का सुझाव भी दिया था। इसके बाद कांग्रेस के अधिवेशन है जो कि समय-समय पर हुए और इनमें अध्यक्षता किसने की, ये इंपॉर्टेंट है। पहला अधिवेशन अठारह सौ पचासी में बम्बई में हुआ, व्योमेश चंद्र बनर्जी ने अध्यक्षता की। स्थापना किसने की? ए ओ ह्यूम ने। बहत्तर प्रतिनिधि इसमें शामिल हुए। दूसरा सम्मेलन हुआ अठारह सौ छियासी में कलकत्ता में और इसकी अध्यक्षता की दादा भाई नौरोजी ने। दादा भाई नौरोजी ने सर्वाधिक तीन बार कांग्रेस के अधिवेशनों की अध्यक्षता की है।
तीसरा जो सम्मेलन है अठारह सौ सतासी में मद्रास में हुआ, बदरुद्दीन तैयब जी ने अध्यक्षता की और ये कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाले पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे। तो इस नज़रिए से इम्पोर्टेंट है ये। इस अधिवेशन में कुल 607 प्रतिनिधियों ने भाग लिया और इस सम्मेलन में पहली बार कांग्रेस के कार्य संचालन का भार प्रतिनिधियों की एक कमेटी के हाथों में सौंपा गया। यह कमेटी आगे चलकर विषय निर्धारणी समिति कहलाई। इसके बाद अगला सम्मेलन हुआ चौथा और अठारह सौ अठासी में हुआ, इलाहाबाद में हुआ। जॉर्ज यूली ने अध्यक्षता की और ये पहले निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष थे जॉर्ज यूली, जिन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की। तो कुछ चीज़ें यहाँ से इंपॉर्टेंट है, जैसे कि पहले यूरोपीय अध्यक्ष पूछे तो जॉर्ज यूली, पहले मुस्लिम अध्यक्ष पूछे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के तो बदरुद्दीन तैयब जी हो जाएंगे, पहले अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी हैं। इसके बाद पांचवा सम्मेलन बम्बई में हुआ, सर विलियम वेडरबर्न ने की इसकी अध्यक्षता। छठा सम्मेलन नब्बे कलकत्ता में हुआ, फिर नागपुर में हुआ इक्यानवे में, बानवे, तिरानवे, लगातार ये सम्मेलन होते रहे। फिर उन्नीस सौ अठारह सौ पंचानवे में, अठारह सौ पंचानवे में पूना में सम्मेलन हुआ, सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने अध्यक्षता की। दादा भाई नौरोजी ने दूसरे सम्मेलन की अध्यक्षता की, फिर दूसरी बार यहाँ पर अध्यक्षता की ने नवे सम्मेलन की लाहौर में अठारह सौ तिरानवे में। व्योमेश चंद्र बनर्जी ने यहाँ पर दूसरी बार अध्यक्षता की आठवें सम्मेलन में इलाहाबाद में अठारह सौ बानवे में। इसके बाद अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता में सम्मेलन हुआ, रहीमतुल्ला सयानी ने किया यहाँ पर इसकी अध्यक्षता और पहली बार वंदे मातरम यहीं पर गाया गया अठारह सौ छियानवे में, रविन्द्रनाथ टैगोर ने यहाँ पर गाया था। इसके बाद और सारे सम्मेलन हैं अंठानवे में, निन्यानवे, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ एक, दो, तीन, चार, लगातार यहाँ पर सम्मेलन हो रहे थे। और यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट है यहाँ पर याद रखना है सुरेंद्रनाथ बनर्जी का उन्नीस सौ दो का अहमदाबाद सम्मेलन। फिर दादा भाई नौरोजी ने तीसरी बार सम्मेलन यहाँ पर जो है अध्यक्षता की और पहली बार यहाँ पर स्वराज शब्द का प्रयोग किया। कलकत्ता सम्मेलन में उन्नीस सौ छह में पहली बार स्वराज सम्मेलन का प्रयोग किया गया। बाईसवां ये सम्मेलन था, कलकत्ता का बाईसवां सम्मेलन, ऐसे याद कर लीजिए। इसके बाद बाईसवें सम्मेलन तक देखा, फिर तेईसवां सम्मेलन सूरत में हुआ, रासबिहारी बोस ने अध्यक्षता की और यहाँ पर कांग्रेस का नरम दल और गरम दल में विभाजन हो गया। कौन सा सम्मेलन? तेईसवां सम्मेलन 1907 की सूरत की फूट भी इसको कहते हैं, रासबिहारी बोस ने अध्यक्षता की थी। फिर लगातार दूसरी बार रासबिहारी बोस ने अध्यक्षता की 1908 के मद्रास के कांग्रेस सम्मेलन में और कांग्रेस का संविधान का यहाँ पर निर्माण किया गया 1908 में, चौबीसवां सम्मेलन था। पच्चीसवां लाहौर में हुआ, मदन मोहन मालवीय ने अध्यक्षता की। फिर छब्बीसवां इलाहाबाद में हुआ, सत्ताईसवां कलकत्ता में हुआ और सत्ताईसवें सम्मेलन में 1911 में कलकत्ता जो सम्मेलन हुआ था सबसे पहली बार जनगणमन गाया गया था। वंदे मातरम गाया अठारह सौ छियानवे में बारहवें सम्मेलन में, सत्ताईसवें में गाया जनगणमन। तो याद रखना है 1911 की डेट भी याद रखनी है। इसके बाद 1912 में बांकीपुर में हुआ और इस अधिवेशन में ए यू ह्यूम को कांग्रेस का पिता कहा गया। आर एन माधोलकर ने यहाँ पर अध्यक्षता की। उनतीसवां सम्मेलन कराची में हुआ और तीसवां सम्मेलन 1914 मद्रास में हुआ। फिर इकतीसवां याद रखना है 1915 बम्बई में हुआ, सर सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा ने यहाँ पर अध्यक्षता की। लॉर्ड विलिंगटन ने कांग्रेस को इकतीसवें अधिवेशन में भाग लिया था और इस दौरान वह बम्बई का गवर्नर था।
यहाँ पर एक जो गवर्नर थे उस समय बम्बई के, उन्होंने भी यहाँ पर भाग लिया इस सम्मेलन में। बत्तीसवां सम्मेलन लखनऊ में हुआ 1916 में। अंबिका चरण मजूमदार ने इसकी अध्यक्षता की। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम जो मुस्लिम लीग थी, दोनों ने वर्ष 1916 में लखनऊ अधिवेशन किया। इसी अधिवेशन में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ पैक्ट, लखनऊ समझौता हुआ, जो कांग्रेस लीग योजना तथा लखनऊ पैक्ट के नाम से जाना जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1916 में बाल गंगाधर तिलक ने कहा, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर ही रहूँगा। तो ये जो नारा यहाँ पर है, इनका बहुत प्रसिद्ध नारा है, यहीं पर सामने आया था लखनऊ अधिवेशन में। कब हुआ था? 1916 में हुआ था। अध्यक्षता की अंबिका चरण मजूमदार ने। इसके बाद 1917 का अधिवेशन कलकत्ता का है। श्रीमती एनी बेसेंट ने अध्यक्षता की और ये आयरलैंड की कुल से आती हैं, आयरलैंड की थी। 1907 से 1933 तक थियोसॉफिकल सोसाइटी की प्रधान रही। 1916 में होम रूल लीग का गठन किया। 1917 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बनी। तो यहाँ से प्रश्न बनता है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट थी। 1917 के कलकत्ता अधिवेशन में अध्यक्षता की। इसके बाद एक विशेष अधिवेशन हुआ 1918 में बम्बई में हसन इनाम इसके अध्यक्ष रहे। कांग्रेस का दूसरा विभाजन यहाँ पर हुआ था। इसके बाद और अधिवेशन हुए 1920 में एक विशेष अधिवेशन हुआ कलकत्ता में, लाला लाजपत राय ने अध्यक्षता की। यहाँ पर असहयोग का प्रारंभिक प्रस्ताव कोलकाता अधिवेशन में पारित हुआ। हालांकि सर सी आर दास ने 1920 में नागपुर के कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में असहयोग पर मुख्य प्रस्ताव पेश किया था। इसके बाद छत्तीसवां अधिवेशन होता है नागपुर में, सी वी राघवाचार्य यहाँ पर अध्यक्ष रहे। कांग्रेस संविधान में परिवर्तन हो गई। इसके बाद अगले जो सम्मेलन है होते रहे। सैंतीसवां सम्मेलन 21 में हुआ, फिर 22 में हुआ, 22 में गया में हुआ और यहाँ पर चितरंजन दास ने इसकी अध्यक्षता की। चितरंजन दास जेल में थे। हकीम अजमल खान कार्यकारी अध्यक्ष रहे यहाँ पर अहमदाबाद वाले 1921 वाले में, सैंतीस में। अड़तीस में ये जेल से बाहर आ गए और अध्यक्षता की फिर उन्होंने देशबंधु चितरंजन दास ने। इसके बाद 1923 में फिर से विशेष अधिवेशन हुआ दिल्ली में 1923 में। अबुल कलाम आज़ाद ने अध्यक्षता की, सबसे युवा अध्यक्ष यहाँ पर बने ये कांग्रेस के। 1924 का विशेष तौर पर याद रखना है, बेलगांव का अधिवेशन है और यहाँ पर अध्यक्षता की महात्मा गांधी ने, और ये एकमात्र अधिवेशन ऐसा है जहाँ पर अध्यक्षता महात्मा गांधी के द्वारा की गई। महात्मा गांधी ने केवल एक बार 1924 के बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। इसके बाद इकतालीसवां अधिवेशन 1925 कानपुर में हुआ, सरोजनी नायडू ने अध्यक्षता की। 1925 में कानपुर में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के चालीसवें वार्षिक अधिवेशन में वे कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष बनी। कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष तो एनी बेसेंट थी। इसके बाद प्रथम भारतीय, एनी बेसेंट तो आयरलैंड की थी, आंग्ल आयरलैंड कुल की थी, लेकिन प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष पूछी जाए तो वो कौन है? सरोजनी नायडू है। कानपुर अधिवेशन में अध्यक्षता की 1925 में, इकतालीसवां अधिवेशन था। इसके बाद अन्य अधिवेशन है, तैंतालीसवां अधिवेशन है। यहाँ पर पूर्ण संविधान की मांग सबसे पहली बार की गई 1927 में। पूर्ण स्वराज की मांग कब की गई, किस अधिवेशन में? 1919 का अधिवेशन, ये पूछा जाता है। पैंतालीसवां अधिवेशन था, उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, लाहौर का अधिवेशन था। पंडित जवाहरलाल नेहरू यहाँ पर अध्यक्ष थे, पूर्ण स्वराज की मांग की। मौलिक अधिकार की मांग कराची अधिवेशन में की, सरदार वल्लभ भाई पटेल यहाँ पर अध्यक्ष थे। 1931 का छियालीसवां अधिवेशन था। इसके बाद उन्नीस सौ सैंतीस का अधिवेशन याद रखना है, फैजपुर में हुआ था, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने यहाँ पर अध्यक्षता की थी और यह गांव में आयोजित होने वाला पहला अधिवेशन था। उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था, इक्यावन नाइनटी, नाइनटीन थर्टी सेवन में हुआ था और फिफ्टी वन नंबर का यह अधिवेशन था। इसके बाद आचार्य कृपलानी जी की अध्यक्षता वाला अधिवेशन याद रखना है, मेरठ में हुआ था, पचपनवें नंबर का अधिवेशन था, 1946 में हुआ और आज़ादी के समय ही अध्यक्ष रहने वाले जो है व्यक्ति थे जे बी कृपलानी। कहते हैं जब भारत को आज़ादी प्राप्त हुई उस समय अध्यक्षता किसने की थी कांग्रेस के अधिवेशन की, तो यही थे जे बी कृपलानी जी। 1948 आज़ादी के बाद छप्पनवा अधिवेशन फिर से कांग्रेस का हुआ, जयपुर में हुआ और पट्टाभी सीतारमैया ने इसकी अध्यक्षता की। तो ये प्रमुख अधिवेशन थे जो कि हमने देखे, उनसे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को कवर किया। ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए जुड़े रहें Online Exam Prepration के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लें, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप हमारे कोई पेड बैचेस लेना चाहते हैं या फिर कोई पेड पीडीएफ लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर्स पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। नंबर्स दिए गए हैं, वहाँ पर अगर आप कॉल करेंगे तो आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। Thank you for watching this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.